हेलो गाईज मैं हूँ राहूल और आपका स्वागत है एक और वीडियो में इस वीडियो में बात करेंगे इन्फोर्मेशन डिस्प्ले के बारे में तो चलिए शुरू करते हैं तो चलिए पहले बात करते हैं स्पीडो मेटर के बारे में जो right तरफ होता है यह indicate करता है vehicle का speed का इसमें speed alert system भी होता है जो activate होता है 80 km per hour की speed पे और दूसरी बार होता है 120 km per hour की speed से अगर आप इस limit को cross करते हैं तो आपको एक buzzer sound करेगा जो indicate करता है कि आप over speed कर रहे हैं अब बात करते हैं tachometer के बारे में जो indicate करता है engine speed यह बताता है revolutions per minute में यह आपको reading दिखेगी इसकी 0 to 8,000 rpm अगर आप 6,000 rpm के उपर जाते हैं तो यह engine के लिए बिलकुल अच्छा नहीं होता है अगर आपको अपनी गाड़ी से best mileage निकालनी है तो 2,000 to 2,500 के बीच में rpm होना चाहिए अब बात करते हैं information display के mid section के बारे में तो पहले शुरू करते है clock से तो यह display करता है current time अगर आपको इसको reset करना है तो आप उपर वाले link में click कर सकते हैं जो इसके लिए मैंने अलग से video बनाया है clock के नीचे होता है gear shift indicator यह आपको indicate करता है कि gear जो है up shift करना है या फिर down shift करना है यह आपको automatic indicate करेगा speed के इसाप से gear shift indicator के side में होता है parking sensor indication जब आप reverse करते हैं तो यह आपको indicate करेगा अगर कोई object आपकी car के पीछे है और आपको alarm sound करेगा इसके नीचे होता है trip meter और average fuel consumption और आपकी गाड़ी कितना range cover कर सकती है यह सारी चीजें आपको इसके नीचे वाले display में मिल जाती है और इसके नीचे आपको मिल जाता है autometer जो indicate करता है आपने अभी तक car कितने km चलाई है अब बात करते हैं fuel gouge के बारे में यह indicate करता है कि आपके tank में अभी कितना fuel बचा हुआ है so currently आप देख सकते हैं 10 में से 8 segment full है तो मेरे tank में अभी काफी fuel बचा हुआ है तो जैसे ही यह E पे पहुंचता है आपको refill कर लेना चाहिए अगर आप उस time refill नहीं करेंगे तो कुछ time के बाद जो last segment होता है वो blink करने लगेगा और वो indicate करता है कि fuel जो है almost खतम होने वाला है तो तब तक wait नहीं करना चाहिए जैसे ही E पे आता है आपको refill कर लेना चाहिए अब बात करते हैं temperature gouge के बारे में यह indicate करता है आपके engine coolant का temperature यह होता है reading इसकी C जो होती है वो minimum होती है और जो H है वो high होती है तो जैसे ही अगर आपको high दिखे तो आपको तुरंट कार रोक लेनी चाहिए अगर आप कार नहीं रोकेंगे तो यह severe damage कर सकता है आपके engine को अब बात करते हैं warning और indicator lights के बारे में पहले बात करते हैं brake के बारे में जो सबसे ऊपर होता है जो indicate करता है कि आपकी गार में hand brake लगा हुआ है इसके side में होता है ABS indicator अगर यह light जलती रहे तो इसका मतलब है कि ABS system के साथ कुछ malfunction हुआ है ABS के side में होता है high engine coolant temperature indicator इसका मतलब है कि आपका engine coolant का temperature बहुत high हो चुका है speedometer में आपको 6 indicator मिल जाते हैं जो सबसे उपर होता है वो indicate करता है seat belt warning का उसके नीचे होता है airbags warning का और नीचे आपको 4 indicator मिल जाते हैं जो पहला होता है वो warning होता है battery system के लिए battery indicator के side में होता है oil pressure light जो indicate करता है कि आपके engine में oil level कम हो चुका है oil pressure indicator के नीचे होता है malfunction indicator light जो indicate करता है आपका emission control system के बारे में अगर वो properly function नहीं कर रहा है तो आपको ये indicator blink होगा आपका malfunction indicator light के side में होता है electric power steering light जो indicate करता है आपका power steering ठीक से काम नहीं कर रहा है इन सब case में आपको तुरंट caution लेना है और अपनी गाड़ी service center में दिखानी है या तो आप normal service center में दिखा सकते हैं जो recommended होता है कि आप मारूती के showroom में या फिर service center में दिखा सकते हैं अब बात करते हैं high beam के बारे में तो high beam जब आप on करते हैं तो आपको इस तरह से light आपको दिखेगी display में इसके अलावा दो indicator और होते हैं एक low fuel warning light जो इ आने पर आपकी जलती है और दूसरा होता है door warning light जो कोई सा भी पांच में से अगर एक door भी ठीक से बन नहीं है तो ये warning light आपको जलती दिखते मिलेगी I hope आपको video helpful लगा होगा thanks for watching मिलते हैं अगली बात